ब्रेस्ट कैंसर या सतन का कैंसर हुंदुस्तान और पूरे विश्व में सबसे कॉमन कैंसर है लेकिन इससे जल्दी पकड़ा जा सकता है आप पूछेंगे कैसे इसका जवाब है ब्रेस्ट सेल्फ इग्जामिनेशन से मतलब स्तन्स्वयम परीक्षन Stun Cancer अगर जल्दी पकड में आ जाए तो इससे पूरी तरह छुटकारा पाया जा सकता है Breast Cancer जल्दी पता चलने पे और उसका जल सी जल ट्रीप्मेंट कराने से क्योर पॉसिबल है यानि पून तरीके से छुटकारा पाया जा सकता है Stun का स्वास्त आप से शुरू होता है इसे लिए आज हम आपको स्वयम Stun Parikshan या Breast Self-Examination करना सिखाएंगे और उसके बारे में कुछ चीज़े बताएंगे Breast Self-Examination बहुत ही महत्वपून है और यह बहुत आसान भी है इसके कई साइदे हैं सबसे पहला, Breast Self-Examination या Stun स्वयम परिक्षन करने से आप खुद ही अपनी चिकितसत बनती हैं दूसरा, इसमें कोई खर्च नहीं और तीसरा और सबसे इंपॉर्टन्ट आप अपने लिए अपने परिवार के लिए और इस समाज के लिए बहुत जरूरी है इसलिए, Breast Self-Examination करके आप अपने आपको बचा सकते हैं Stun स्वयम परिक्षन करते वक्त आपको ये सोचना है कि अगर ये बिमारी जल्दी पकड में आ गई तो आपका पूरी तरीके से क्योर होगा झालि जल्दी 1 तीसरा, एक तक्ये के नीचे अपने हाथ, एक तक्ये को अपने हाथ के नीचे रखे लेजाएं और दूसरे हाथ से अपने स्तन को महसूस करें, कहीं कोई गिल्टी या सूजन तो नहीं, कई ऐसी महिलाएं हैं जिनको ब्रेस सेल्प इग्जामिनेशन या स्तन्स्वयम करने के लिए प्राइवेसी नहीं मिलती ऐसी महिलाओं के लिए हम ये कहेंगे कि वो नहाते समय अपना स्टन स्वयम परिक्षन करें सबसी साथा जरूरी है स्टन का कैंसर के बारे में ये पता होना कि जाधा तर यानि की मोस्ट कॉमनली जो ट्यूमर होता है वो आपके स्टन क के उपरी और बाहर के किनारे पे जाधा तर आता है इस बात को भी ध्यान में रखे जब आप स्टन स्वयम परिक्षन करें तब स्टन स्वयम परिक्षन कब से करना चाहिए 20 साल की उमर से आपको ब्रेस सेल्फ इग्जामिनेशन शुरू कर देना चाहिए फिर आप हमसे पात से साथ दिन बाद आप ब्रेस सेल्फ इग्जामिनेशन करें ऐसी महिलाएं जिनको पीरियद्स आना बंग हो गये हैं या जिनका यूट्रिस निकाल दिया गया है यानि बच्चे नानी निकाल दी गयी है और उनको अब पीरियद्स नहीं आते हैं ऐसी महिलाओं के तो पहली या आफिरी तारिक को ब्रेस सेल्प इग्जामिनेशन करें